हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? यार आप सभी को पता है इन्फिनिक्स की तरफ से अभी एक स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च होने वाला है, infinix hot 9, जिसके रिलेटेड काफ़ी सारा वीडियो अपना चैनल पे अपलोड भी हो चुका है। अगर आप नहीं देखे होंगे तो जरूर चेकआउट कर लेना। और सैमसंग की तरफ से अभी एक स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च होने वाला है, सैमसंग गैलेक्सी M11, जो कि लास्ट ईयर लॉन्च हुआ था सैमसंग गैलेक्सी M10, उसका सक्सेसर है। तो यार दो फोन जो है इंडिया में लॉन्च होने वाला है और ये दोनों फोन जो है आउट ऑफ इंडिया में अभी लॉन्च हो चुका है और ऑफिशियली फीचर्स क्या है वो भी हमें पता चल चुका है और दोनों का वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड हो चुका है। अगर आप नहीं देखे होंगे तो चेकआउट कर लेना। और आज का इस वीडियो में ये दोनों मोबाइल को हम लोग कंपेयर करेंगे, देखेंगे किसका फीचर सबसे ज़्यादा बेटर है और कौन सा मोबाइल के लिए हमें वेट करना चाहिए, सैमसंग गैलेक्सी M11 या फिर इन्फिनिक्स का infinix hot 9। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बाजू में बेल का घंटा है उसको भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाला ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए infinix hot 9 और सैमसंग गैलेक्सी M11 इसका फुल फीचर्स के बारे में बाद में जानते हैं। सबसे पहले इसका डिजाइन, लुक और बिल्ड क्वालिटी के बारे में हम लोग कंपेयर कर लेते हैं। तो सैमसंग गैलेक्सी M11 जो है वो आगे से पंच होल डिस्प्ले के साथ आएगा और बैक पैनल जो है वो पॉलीकार्बोनेट बैक पैनल होगा और बैक पैनल में आपको triple rear camera, fingerprint sensor और LED flash light देखने को मिल जाएगा। और ये जो फोन है तीन कलर में आपको देखने को मिलेगा, ब्लैक, ब्लू और पर्पल। अब infinix hot 9 जो है उसमें भी आपको फ्रंट साइड में पंच होल डिस्प्ले मिलेगा और बैक पैनल में आपको क्वाड कैमरा का सेंसर मिलेगा और ट्रिपल LED light देखने को मिल जाएगा और फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको बैक पैनल में देखने को मिल जाएगा। और ये जो फोन है ये भी बहुत सारा कलर में आपको देखने को मिलेगा। तो ये रहा दोनों मोबाइल का डिजाइन, लुक और बिल्ड क्वालिटी, और दोनों फोन जो है देखने में काफी बेहतर है। चलिए अब हम लोग फीचर्स देख लेते हैं। देखने में अच्छा होने से कुछ नहीं होता है, फीचर्स भी बढ़िया होना चाहिए। तो infinix hot 9 में आपको जो डिस्प्ले दिया जा रहा है वो रहता है एक HD plus resolution वाला पंच होल डिस्प्ले जो रहता है 6.6 इंच का। अब infinix hot 9 तो हो गया, सैमसंग गैलेक्सी M11 में जो आपको डिस्प्ले मिलता है ये भी रहता है पंच होल वाला डिस्प्ले। तो दोनों फोन में आपको जो है पंच होल वाला डिस्प्ले मिलता है और सैमसंग का ये फोन में जो डिस्प्ले दिया जाएगा वो रहेगा 6.4 इंच का एक HD plus resolution वाला इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले। तो सैमसंग का डिस्प्ले तो काफी हद तक बढ़िया रहता है। तो डिस्प्ले के मामले में आपको सैमसंग का ये मोबाइल में जो है बेहतर डिस्प्ले आपको मिलने वाला है। अब चलिए जान लेते हैं दोनों फोन का कैमरा क्वालिटी के बारे में। तो infinix hot 9 में आपको क्वाड कैमरा का सेंसर मिलता है जिसमें प्राइमरी सेंसर दिया गया है 16 मेगापिक्सल का। अब सैमसंग का ये फोन में अगर हम लोग देखते हैं M11 में, इसमें आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है जिसमें प्राइमरी सेंसर मिलता है 13 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी सेंसर जो है 5 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस है और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है, साथ में LED light भी है। और infinix hot 9 में जो LED light है वो ट्रिपल LED light है।
तो मेगापिक्सल के हिसाब से देखा जाए तो इन्फिनिक्स का मोबाइल में आपको 16 मेगापिक्सल का मिलता है और सैमसंग का मोबाइल में आपको 13 मेगापिक्सल का मिलता है। उसमें क्वाड कैमरा का सेंसर है, इसमें ट्रिपल रियर कैमरा का सेंसर है। लेकिन मेरे हिसाब से सैमसंग का मोबाइल में आपको कैमरा क्वालिटी जो है वो ज़्यादा बेहतर मिलेगा, क्योंकि सैमसंग का कैमरा अलग ही होता है। अब बात कर लेते हैं फ्रंट कैमरा के बारे में। तो इन्फिनिक्स का Hot 9 में आपको 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाएगा और सैमसंग का M11 में भी आपको 8 मेगापिक्सल का ही फ्रंट कैमरा मिल जाएगा। लेकिन सैमसंग का कैमरा जो है बेहतर होता है, तो सैमसंग का सेल्फी जो है वो बेहतर आपको मिलेगा। अब दोनों मोबाइल का बैटरी की बात कर लेते हैं। तो infinix Hot 9 में आपको बहुत बड़ा 5000 mAh का बैटरी मिलता है, जो कि आपको Infinix Hot 8 में भी मिला था। लेकिन इस मोबाइल में Infinix Hot 9 में आपको किसी भी तरह का फास्ट चार्जिंग जो है वो नहीं मिलता है। इन्फिनिक्स का मोबाइल तो हो गया, अब हम लोग सैमसंग का देखते हैं। सैमसंग M11, इसमें भी आपको बहुत बड़ा 5000 mAh का बैटरी मिल जाता है। तो बैटरी क्वालिटी जो है दोनों मोबाइल का सेम है, लेकिन एक प्लस पॉइंट मिलता है M11 में जो है फास्ट चार्जर। तो इन्फिनिक्स का मोबाइल में आपको फास्ट चार्जर नहीं मिलता है और सैमसंग गैलेक्सी M11 में आपको 15 वाट का फास्ट चार्जिंग मिल जाता है। तो बड़ा बैटरी को चार्ज करने के लिए जो बहुत टाइम लगता है उसमें आपको थोड़ा सा हेल्प कर देगा सैमसंग का इस मोबाइल में। अब जान लेते हैं दोनों मोबाइल का रैम और इंटरनल स्टोरेज के बारे में। तो सैमसंग का जो मोबाइल है M11, इसमें आपको दो वेरिएंट मिलता है। एक रहता है 3 GB का रैम और 32 GB का इंटरनल स्टोरेज, और एक रहता है 4 GB का रैम और 64 GB का इंटरनल स्टोरेज। तो दो वेरिएंट मिलता है सैमसंग का M11 में। और इन्फिनिक्स का Hot 9 जो अभी लॉन्च होने वाला है, मुझे लगता है इसमें 4 GB का रैम और 64 GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा इंडिया में। आउट ऑफ इंडिया में जब लॉन्च हुआ है तो इसमें 4 GB के साथ 128 GB का इंटरनल स्टोरेज मिला है। अब देखते हैं ये फोन इंडिया में जब आता है तो क्या रैम और वेरिएंट आपको मिलता है। अब हम लोग देख लेते हैं दोनों मोबाइल का टाइप सी पोर्ट। जी हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सैमसंग का M11 में आपको जो है USB type C का पोर्ट मिल जाता है, लेकिन इन्फिनिक्स का मोबाइल में Infinix Hot 9 में आपको USB type C नहीं मिलता है, माइक्रो USB का सपोर्ट मिलता है। तो इस बारे में इन्फिनिक्स का मोबाइल जो है ज़्यादा बेटर है। अब देख लेते हैं एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम का। तो दोनों मोबाइल में एंड्रॉयड 10 मिलेगा आउट ऑफ the box, लेकिन इन्फिनिक्स का मोबाइल में आपको XOS मिलेगा 6.0 डॉल्फिन वेरिएंट के साथ, और आपको सैमसंग का मोबाइल में सैमसंग का OS मिलेगा। तो ये जो है एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको थोड़ा सा डिफरेंट मिलेगा, और दोनों मोबाइल का बैक पैनल में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर अगर देखते हैं तो सैमसंग का मोबाइल में आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिलता है, कुछ बेटर फीचर्स मिलता है। जैसे कि सैमसंग का मोबाइल में आपको थोड़ा सा बेटर क्वालिटी का डिस्प्ले मिल जाता है, जो कि पंच होल डिस्प्ले रहता है। कैमरा क्वालिटी भी बहुत ही बेहतर मिलने वाला है, साथ में फास्ट चार्जिंग भी आपको मिल जाता है, और USB type C भी आपको सैमसंग का मोबाइल में मिल जाता है सैमसंग गैलेक्सी M11 में।
तो मेरे हिसाब से सैमसंग गैलेक्सी M11 ज़्यादा बेटर होगा infinix hot 9 से, जिसमें आपको बहुत सारा एक्स्ट्रा फीचर्स मिलता है। और दोनों मोबाइल का प्राइस जो है इंडिया में होने वाला है 9000 के आसपास। सेम प्राइस रेंज में दोनों फोन लॉन्च होगा, दोनों में पंच होल डिस्प्ले रहेगा, दोनों में आपको 5000 mAh का बैटरी मिल जाएगा। लेकिन सैमसंग का फोन मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर होगा अगर आप परचेस करना चाहते हैं ये दोनों मोबाइल में से किसी मोबाइल को। तो यार ये था आज का वीडियो। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना, बाजू में बेल का घंटा है उसको भी प्रेस कर देना, ये बिल्कुल ही फ्री है। जब भी मैं नया वीडियो डालूंगा नया इन्फॉर्मेशन जो है आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो यार चलिए मिलते हैं और एक इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।